Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, मैं फिर से आ गई हूँ anatomy physiology के प्रैक्टिस सेट के लेकर के यूथ कंपटीशन से मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें अन्य टॉपिक में जैसे कि शारीरिक शिक्षा का इतिहास, खेल समाजशास्त्र, खेल मनोविज्ञान और शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान करा चुकी हूँ। यह anatomy physiology चल रहा है, यूथ कंपटीशन से ही मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। एंड अदर में जो थ्योरी सेशन है कंप्लीट करा चुकी हूँ और बहुत सारे इंपॉर्टेंट MCQ प्रैक्टिस कराई हूँ BPSC TRE 2 and TRE 3 में, वो सभी चीज़ें भी आप देखिए। और दोस्तों, यह यूथ कंपटीशन से मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ क्योंकि उसमें ग्यारह हज़ार क्वेश्चंस हैं। एंड आप डेली बेसिस से मेरे साथ बने रहिए, चाहे आप MPVarg2 का प्रिपरेशन कर रहे हो, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC TRE 4 and अन्य सभी physical education competition exam. तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। आज के सेशन में सोलह क्वेश्चंस हैं दोस्तों, और सभी क्वेश्चंस का मैं डीपली अध्ययन करा रही हूँ। एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चंस को हल कराने की कोशिश कर रही हूँ। तो आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप करके भागिएगा नहीं, क्योंकि वही उसी का जीत होता है जो शुरू से लास्ट तक टिका रहता है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, इनमें से किस आधार पर प्रत्येक व्यक्ति को पहचाना और उनमें अंतर किया जा सकता है? जैसे कि आप क्वेश्चन सुनकर के आंसर दे दिए होंगे, तो वो होता है दोस्तों डीएनए जांच द्वारा। डीएनए जो होता है वो हमारा जो केंद्रक होता है कोशिका के बीच में, यूकैरियोटिक कोशिका में बीच में जो केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर केंद्रक द्रव्य भरा होता है, उसमें बारीक धागों के एक जाल जैसी संरचना होती है जिसे क्रोमेटिन जालिका कहते हैं, जो डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। जब कोशिका नई विभाजन होता है, यानी नई कोशिका के विभाजन के समय बढ़ने के दौरान जो क्रोमेटिन होती है लंबे सूत्रों में बढ़ जाती है, जिन्हें हम गुणसूत्र या क्रोमोसोम्स कहते हैं। यही क्रोमोसोम्स के अंदर लंबे धागे की तरह होती है, जो आपके गुणसूत्र जो होते हैं मनुष्यों, पुरुष और महिलाओं में तेईस जोड़े होते हैं, छियालीस गुणसूत्र। ये डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है और ये जो लंबे धागे होते हैं इसी को डीएनए कहते हैं। डीएनए जिसका फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, जो एक प्रोटीन होता है। और डीएनए डीएनए से जीन का निर्माण होता है, जो अनुवांशिक की मूल इकाई होती है। ये व्यक्ति के अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्रों में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को ही हम डीएनए यानी कि डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। मानव समेत सभी जीव में अनुवांशिक गुण इसी के जरिए आता है। डीएनए में उपस्थित सूचनाएं चार रासायनिक कोड मैप के रूप में होती है। वो है दोस्तों adenine, guanine, cytosine, thymine. Most important है, अगर क्वेश्चन पूछ देगा कि डीएनए में उपस्थित चार सूचनाएं कोड मैप के रूप में कौन कौन सी हैं, तो एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थायमिन।
यही चारों कोड मैप होती हैं जिससे किसी किसी जीव का रूप क्या होगा इन रसायनों की सीक्वेंस पर निर्भर करता है। किन रसायनों की? Adenine, guanine, cytosine, thymine. DNA के रूप चित्र की खोज किया था अंग्रेज वैज्ञानिक जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने, और उन्होंने उनको उन्नीस सौ तिरपन में इन्होंने खोज किया था और इस खोज के लिए इन्हें उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा, सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर टू है, इनमें से कौन सा कारक ऐसा है जिसमें किसी भी तरह परिवर्तन संभव नहीं होता है? Which of these factor is such that no change is possible? तो दोस्तों खेल शैली में हम तो परिवर्तन कर सकते हैं, शारीरिक बनावट, शारीरिक संरचना, बट वंशानुक्रम जो विशेषता होती है दोस्तों, हेरिडिटी ट्रैट जो होती है, उसमें हम चेंजेज नहीं कर सकते। जेम्स ड्रेवर का कहना है कि माता पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतान में जो हस्तांतरण होना ही हम वंशानुक्रम कहते हैं। वंशानुक्रम के कारण ही बालकों में शारीरिक भिन्नता पाई जाती है, तभी तो हम कोई भी बालक या बालिका एक जैसे नहीं होते हैं और उनके जो रूप स्वरूप गठीलापन होता है वो सभी आपके माता पिता या एक पीढ़ी या दूसरी पीढ़ी से मिलते जुलते रहते हैं। वंशानुक्रम विशेषता के कारण ही बालकों की जन्मजात क्षमताओं और योग्यताओं में अंतर होता है, जिसे सीखने की योग्यता में भी अंतर आ जाता है। वंशानुक्रम में किसी भी तरह परिवर्तन संभव नहीं होता है दोस्तों। क्या उसका रूप क्या है, रंग क्या है, उसके बाल के कलर क्या है, ठीक है, उसका आकार क्या है, इसको चेंज नहीं कर सकते। बस उसमें हम उसके गुणों को चेंज कर सकते हैं। उसमें जैसे कि एक स्वरूप प्रदान किया है आपका इन हेरिडिटी यानी कि वंशानुक्रम, बट उसका विकास हम कर सकते हैं, जो जीवन प्रयत्न चलता रहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, शरीर पर बढ़ता हुआ रक्त का आघात और कोशिकाओं के मेटाबॉलिज्म का बढ़ा हुआ दर क्या दर्शाता है? दोस्तों यह बढ़ा दर्शाता है उष्मा यानी कि हीट को दर्शाता है। जैसे कि दोस्तों सजीवों में कुछ आंतरिक क्रियाएं होती हैं जिन्हें जीवित क्रियाएं या उपापचय या मेटाबॉलिज्म कहते हैं। उपापचय एक प्रकार की रचनात्मक क्रिया है जिसके द्वारा जीवद्रव्य का निर्माण होता है तथा ऊर्जा संचित होती है। जैसे कि दोस्तों मेटाबॉलिज्म में क्या होता है, मेटाबॉलिज्म प्रोसेस यानी चयापचय क्रिया के बारे में मैंने अच्छे से आपको बताया हुआ है। एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के Playlist में जाइए और digestive system में आपको मिल जाएगा। तो मेटाबॉलिज्म जो है ये मानव शरीर में होने वाली जैव रासायनिक प्रक्रिया होती है जिसमें जो खाद्य पदार्थ यानी कि पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण हम भोजन के रूप में लेते हैं, वे अपनी ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होकर शरीर में क्या करते हैं, एकत्रित होते हैं। और फिर किसी क्रिया या अभ्यास के दौरान वह एकत्रित ऊर्जा का प्रयोग होना ही चयापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म कहलाता है। फिजियोलॉजिस्ट ने इस प्रक्रिया को दो भागों में बांटा है, एक एनाबॉलिज्म, एक कैटाबॉलिज्म। जो हम स्टोर होता है बॉडी में उसे हम एनाबॉलिज्म कहते हैं। जब किसी कार्य के दौरान हम उस ऊर्जा को उपयोग करते हैं उसे कैटाबॉलिज्म कहते हैं। तो एनाबॉलिज्म क्या है, यानी भोज्य पदार्थों को शरीर के द्वारा ऊर्जा के रूप में एकत्रित करना एनाबॉलिज्म कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपका कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में लीवर में तथा मांसपेशियों में एकत्रित करना, फैट्स को ग्लिसरीन तथा फैटी एसिड के रूप में एडिपोज टिश्यू के नीचे एकत्रित करना, प्रोटीन को अमीनो एसिड के रूप में शरीर में एकत्रित करना, ये सभी क्या है, एनाबॉलिज्म कहलाता है। बट जब हम कैटाबॉलिज्म में क्या होता है, जो भी ग्लूको कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के रूप में और फैट ग्लिसरीन और फैटी एसिड के रूप में, प्रोटीन अमीनो एसिड के रूप में एकत्रित हुआ है, उन सभी उपरोक्त ऊर्जा का किसी क्रिया या अभ्यास के दौरान ऊर्जा के रूप में प्रयोग करना ही कैटाबॉलिज्म कहलाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ये दोनों प्रोसेस को हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, कोशिका का श्वसन नियंत्रण करता है। तो दोस्तों कोशिका का श्वसन को नियंत्रित करता है बाह्य श्वसन और आंतरिक श्वसन, जिसे हम कोशिकीय श्वसन कहते हैं। बाह्य श्वसन हमारे फेफड़ों में संपन्न होता है, जिसे इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन और गैसों का जो है डिफ्यूजन प्रोसेस अदला बदली होता है आपके एलोलाइज में। उसके बाद जो आरबीसी का हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को लेकर के चला जाता है कोशिका में। कोशिका में जाने के बाद कोशिका द्रव में जाता है। कोशिका द्रव में जो है अवायवीय श्वसन यानी कि आपका ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया होता है, जिसमें टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है और टू पायरुविक अम्ल जाता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन की उपस्थिति में यानी कि वायवीय श्वसन होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो है आपका ग्लूकोज का पूर्ण जारण होता है, जबकि ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया में आंशिक जारण होता है। तो पूर्ण जारण होता है तो श्वसन की क्रिया को नियंत्रित कौन करता है कोशिका के अंदर दोस्तों, माइटोकॉन्ड्रिया करता है। और इसमें माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स चक्र के दौरान छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है, जबकि ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया में कोशिका द्रव में संपन्न होता है, जिसमें टू एटीपी का निर्माण होता है। ठीक है, तो ऊर्जा युक्त कार्बनिक पदार्थों का ऑक्सीकरण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिसमें काफ़ी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज का पूर्ण जारण करता है माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स चक्र के द्वारा, जिसके तहत प्राप्त क्या होता है, ऊर्जा यानी एटीपी, छत्तीस एटीपी ऊर्जा प्राप्त होता है एंड आपका carbohydrate and carbo carbon dioxide and जल प्राप्त होता है, जिसमें जो हमारा ऊर्जा होता है एटीपी हम कार्य के दौरान उसको यूज कर लेते हैं एंड जो जल होता है वो पसीने के द्वारा बाहर यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाता है और जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो बाह्य श्वसन के द्वारा बाहर निकल जाता है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। तो ये इसलिए यह कोशिका का श्वसन स्थल भी कहा जाता है और यह ऊर्जा का निर्माण करता है, इसलिए यह पावर हाउस ऑफ सेल भी कहा जाता है, ऊर्जा गृह कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जिसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है उसे हम साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य कहते हैं। ठीक है, कोशिका जैसे कि आपकी होती है कोशिका, ए कोशिका हो गई, ठीक है, एक केंद्रक हो गया, बीच वाला जो केंद्रक हो गया, तो केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच में जो होता है इसे कोशिका द्रव्य कहते हैं, और पूरी कोशिका में जो भरा रहता है उसे प्रोटोप्लाज्म यानी कि जैव द्रव्य कहते हैं। ठीक है, तो पूरे जैव द्रव्य जो है पूरी कोशिका में जो भरा रहता है उसे जीव द्रव्य यानी प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। उसी जैव द्रव्य को जब वो केंद्रक झिल्ली और कोशिका झिल्ली के बीच में होता है तो उसे हम कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म कहते हैं। इसमें अनेक कार्बनिक पदार्थ जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा एवं अकार्बनिक पदार्थ, खनिज लवण होते हैं। कोशिका द्रव्य गाढ़ा, पारदर्शी और चिपचिपा पदार्थ होता है जिसमें बहुत सारे ऑर्गेनल्स यानी कि अंग होते हैं जैसे राइबोसोम्स एंड लाइसोसोम्स एंड आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सभी चीज़ें इसी में होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोशिका के किस अंग को सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल कहा जाता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल यानी सफाई करने का काम कौन करता है हमारे कोशिका के अंदर, तो वो होता है आपका लाइसोसोम्स। ठीक है, लाइसोसोम्स को हम डाइजेस्टिव बैग कहते हैं कोशिका का, एंड कोशिका का पाचन बैग कहते हैं, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहते हैं, कोशिका की सुसाइडल बैग कहते हैं, कोशिका का एटम बम कहते हैं और डिस सेलुलर गार्बेज और डिस्पोजल कहते हैं। क्यों कहते हैं दोस्तों? क्योंकि लाइसोसोम्स के अंदर सफाई करने, लाइसोसोम्स जो है कोशिका के अंदर सफाई करने का काम करता है। लाइसोसोम्स में जल अपघटक एंजाइम होते हैं। लाइसोसोम की खोज क्रिस्टियन ड्यूवे ने किया था और यह पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है। दोस्तों पादप कोशिका में इसका काम रिक्तिका के द्वारा किया जाता है, ये भी याद रखिएगा। लाइसोसोम्स झिल्लियों से ढकी हुई छोटी थैली होती है जिसमें बहुत सारे पाचक एंजाइम्स होते हैं। लाइसोसोम्स में जो पाचक एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन वसा को तोड़ता है यानी पचाता है, प्रोटीन वसा तथा केंद्रक अम्ल को अलग-अलग तोड़ देता है। जब कोई सूक्ष्म जीव कोशिका में प्रवेश करता है तो इन्हीं पाचक एंजाइम्स के कारण वो नष्ट हो जाता है, इसीलिए इसको कोशिका का पाचन बैग यानी डाइजेस्टिव बैग भी कहा जाता है लाइसोसोम्स को। लाइसोसोम्स जो है बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, जो मृत कोशिका होता है उसको नष्ट करने का काम करता है। अगर पूरी कोशिका ही अनुपयोगी हो जाती है तो पूरी कोशिका को ही यह लाइसोसोम्स खुद फट जाता है और बहुत सारे पाचक एंजाइम यानी जल अपघटक एंजाइम को मुक्त करता है, जिससे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए इसको आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग भी कहा जाता है और कोशिका का एटम बम भी कहा जाता है। आरबीसी में दोस्तों लाइसोसोम्स नहीं पाया जाता है, इसलिए यह कहाँ पे जाके मरता है, यह स्प्लीन यानी प्लीहा में जाकर मरता है, इसलिए स्प्लीन यानी प्लीहा को ब्लड बैंक कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, कोशिका शरीर से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से होता है? With the help of which nerve impulse are transmitted from the cell body. तो दोस्तों जैसा कि आपका जो न्यूरॉन होता है वो तंत्रिका तंत्र की इकाई होता है। तो हमारा जो न्यूरॉन होता है बीच वाले पार्ट को हम Cell बॉडी कहते हैं या साइटान कह साइटॉन कहते हैं। ये जो आपका पतले पतले धागे समान है ये आपका डेंड्राइट्स हैं और यहाँ से पूंछ के समान निकलता है लंबे धागे के समान, ये आपका हो जाता है एक्सॉन। ठीक है, ये आपका एक्सॉन है। ठीक है, एक्सॉन, ये डेंड्राइट्स है, ये आपका बीच वाला Cell बॉडी है। तो जो कोशिका शरीर से, ये बोल क्या रहा है कि कोशिका शरीर से Cell बॉडी से, तो तीन भाग है, डेंड्रॉन, एक्सॉन और Cell बॉडी। जो डेंड्राइट्स होते हैं दूसरे न्यूरॉन से संदेश को प्राप्त करके Cell बॉडी की ओर भेजता है, या कि डेंड्रॉन्स जो होता है संदेश को प्राप्त करता होता है और Cell बॉडी से संदेश को फिर ले जाता है एक्सॉन के द्वारा दूसरे न्यूरॉन की तरफ। तो Cell बॉडी से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से होता है, तो वो एक्सॉन के तहत होता है। तो यहाँ पे एक्सॉन आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि साइटॉन से प्रारंभ होकर एक बहुत पतला या लंबा तंत्रिका तंतु निकलता है जिसे एक्सॉन कहते हैं, जो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक संदेश को पहुंचाने का कार्य करता है और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक या मांसपेशियों तक पहुंचाता है। एक्सॉन का अंतिम सिरा पतले पतले शाखाओं में बट जाता है जिसको साइनेप्टिक नोब्स कहा जाता है। तो याद रखिएगा, संदेश को प्राप्त करता होता है आपका डेंड्राइट्स, जो संदेश को प्राप्त करके एक Cell बॉडी की ओर ले जाता है, साइटॉन की ओर, और संदेश को प्रेषण करता भेजने वाला होता है आपका एक्सॉन, जो Cell बॉडी से दूसरे न्यूरॉन या मांसपेशियों तक भेजता है। क्वेश्चन नंबर एट है, उसी से न्यूरॉन से ही रिलेटेड क्वेश्चन है कि डेंड्राइट्स की भूमिका अन्य न्यूरॉनों से आवेश ग्रहण करके उनको ले जाना होता है। अभी जस्ट मैं बताइए आपको कि ये आपका डेंड्राइट्स है, ये संदेश को प्राप्त करके कहाँ ले जाता है, Cell बॉडी की ओर। ठीक है, Cell बॉडी की ओर। तो ये डेंड्राइट्स जो है संदेश को प्राप्त करके Cell बॉडी की ओर ले जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, कोशिका चारों तरफ से घिरी होती है। तो दोस्तों कोशिका ये है आपका, ये आपका केंद्रक है। केंद्रक कोशिका जो है चारों तरफ से घिरी रहती है कोशिका झिल्ली के द्वारा। किस कोशिका झिल्ली, जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। कोशिका झिल्ली को plasma membrane, plasma lemma, plasma झिल्ली, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन आदि नामों से जाने जाते हैं, जो कोशिका को चारों तरफ से घेरे रहती है, जो अर्धपारगम्य होती है, भीतरी पदार्थों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है और पहचान का कार्य करती है, कोशिका को बाहरी आघातों से सुरक्षा करती है। यह फास्फोलिपिड की बनी होती है कोशिका झिल्ली, याद रखिएगा, या फास्फोलिपिड और प्रोटीन से, एंड कोशिकाओं की रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करता है। यह रक्त से भोजन के पोषक तत्वों एवं ऑक्सीजन को ग्रहण करती है और भोज्य पदार्थ त्याज्य पदार्थ जो त्यागने योग्य पदार्थ होती है सी ओ टू को बाहर निकालती है। एक चलनी की तरह काम करती है कोशिका झिल्ली, यानी कि कुछ ही पदार्थ जैसे जल, ग्लूकोज, ऑक्सीजन, सी ओ टू ही इसके अंतर्गत आ जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, माइटोकॉन्ड्रिया संबंधित है। तो दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया किससे संबंधित है? ऑक्सीजन उत्पादन से नहीं दोस्तों, ये आपका है ऊर्जा उत्पादन से, क्योंकि अब कोशिका का पावर हाउस ऑफ सेल यानी कि ऊर्जा गृह कहा जाता है, एनर्जी प्रोडक्शन, क्योंकि जो कोशिकीय श्वसन के द्वारा वायवीय श्वसन जो है संपन्न होता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया में, जिसे क्रेब्स चक्र या साइट्रिक एसिड चक्र भी इसको बोला जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में वायवीय श्वसन संपन्न होता है, जो ग्लूकोज का पूर्ण जारण होता है, जो ऊर्जा उत्पादन करता है एटीपी के रूप में छत्तीस एटीपी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आप सबको पता है स्टडी ऑफ सेल को हम साइटोलॉजी कहते हैं, एनजीओ के अध्ययन को बायोलॉजी एंड ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, शरीर के कार्य का अध्ययन है, स्टडी ऑफ बॉडी फंक्शंस। तो मैं हमेशा बताई हूँ, जब भी फंक्शंस यानी कि कार्य की बात करें तो वहाँ शरीर क्रिया विज्ञान यानी फिजियोलॉजी होगा, शरीर क्रिया विज्ञान यानी कि फिजियोलॉजी होगा। जब भी बॉडी स्ट्रक्चर या संरचना की बात करें वहाँ पे एनाटॉमी यानी शरीर रचना विज्ञान होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शरीर ऊतक के अध्ययन को जाना जाता है, स्टडी ऑफ टिश्यू। दोस्तों स्टडी ऑफ टिश्यू को हम हिस्टोलॉजी कहते हैं, ठीक है। समान रचना समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को हम कहते हैं ऊतक, ठीक है, और इसके अध्ययन को हम हिस्टोलॉजी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अस्थि मज्जा किस प्रकार का ऊतक है? Bone marrow is in which type of tissue. तो which type of tissue bone marrow. तो बोन मैरो जो है अस्थि मज्जा जो है दोस्तों वो संयोजी ऊतक होता है, कनेक्टिव टिश्यू। जैसे कि आप जानते हैं जो कनेक्टिव टिश्यू होता है वह दो अंगों को आपस में जोड़ता है। कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत जो है आपका सम, सामान्य संयोजी ऊतक, तंतुमय संयोजी ऊतक, कंकाल संयोजी ऊतक, तरल संयोजी ऊतक आता है। सामान्य संयोजी ऊतक जिसे सिंपल कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत आपका areolar, pigmented, adipose tissue and reticulate आता है। जबकि फाइबर्स कनेक्टिव टिश्यू यानी कि तंतुमय संयोजी ऊतक के अंतर्गत आपका व्हाइट फाइबर, टेंडन, लिगामेंट आता है। एंड कंकाल संयोजी ऊतक के अंतर्गत कार्टिलेज और बोन आता है, यानी कि आपका उपास्थि और अस्थि। और जो तरल संयोजी ऊतक होता है उसमें ब्लड एंड लिम्फ आता है। तो इस प्रकार आप जान सकते हैं कि आपका जो व्हाइट फाइबर, टेंडन, लिगामेंट, अस्थि, उपास्थि, ब्लड एंड जो आपका लसिका है, लिम्फ है, ये सभी चीज़ें संयोजी ऊतक के अंतर्गत आती हैं। जब आपका जब हड्डी संयोजी ऊतक के अंतर्गत आता है तो बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा भी संयोजी ऊतक के अंतर्गत आएगा। अस्थि मज्जा जो कहाँ पे होता है, जो हमारी लंबी अस्थियाँ होती हैं, बीच वाले भाग जो खोखले होते हैं जिसे हैवर्सियन नाल कहते हैं, उसी में आपके गद्दे के समान, गुद्दे के समान अस्थि मज्जा होते हैं। मुलायम संयोजी ऊतक होता है। और जो वयस्कों में बड़ी अस्थियों में मज्जा रक्त कोशिकाएं का अस्थि मज्जा क्या करती है, रक्त कोशिकाओं आरबीसी डब्ल्यूबीसी का निर्माण करता है। इनमें कुल शरीर के भार का चार परसेंट समाहित रहता है, यानी लगभग 2.6 किलोग्राम वयस्कों में होता है। यह गुद्दे के समान मृदु ऊतक होता है और अस्थियों में स्पंजी भाग के अवकाशों में लंबी अस्थियों के मध्य नलिका में जो गुहा होता है, गड्ढा होता है, खोखला भाग जिसे हैवर्सियन नाल करते हैं, उसमें पाया जाता है। तो रक्त का निर्माण जो है वयस्कों में अस्थि मज्जा में यानी बोन मैरो में होता है, जबकि भ्रूणावस्था में यकृत या प्लीहा में होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यहाँ पे आपको सही मिलान करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एपिथेलियल टिश्यू क्या कहता है, एक प्रकार के जेली या असंयुक्त होता है जो हमारे सभी बॉडी पार्ट्स को प्रोटेक्शन प्रदान करता है, संरचना प्रदान करता है, रक्षा करता है बाह्य वातावरण से। ठीक है, तो संयोजी ऊतक एपिथेलियल टिश्यू आपका जेली या असंयुक्त हो जाएगा ए का टू। संयोजी ऊतक आपका एक प्रकार का सांचे का काम करता है, एक दूसरे को जोड़ने का काम, तो बी का वन हो जाएगा। नरम ऊतक जो होता है, जो नरम ऊतक होता है इन जो अंगों को आर्द्र रखता है, तो सी का थ्री हो जाएगा। वायु कोश ऊतक जो होता है एयर सेक टिश्यू, ये उपास्थि कोशिका में पाया जाता है। उपास्थि जो अस्थि का ही भाग होता है, बट अस्थि कठोर होता है, उपास्थि आपका लचीलापन होता है, गद्देदार होता है। तो दोस्तों इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अभिकथन स्टेटमेंट्स बेस पे है। अभिकथन ए है कि आंतरिक श्वसन का अर्थ है कोशिका में बाह्य द्रव्य के माध्यम से गैसेज का विनिमय होना। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, राइट है आपका ए, क्यों आंतरिक श्वसन जो कोशिकीय श्वसन होता है सबसे पहले आपका कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है। तो बाह्य द्रव्य है वो कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया होती है जिसमें टू एटीपी का निर्माण होता है। अवायवीय श्वसन होता है, ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में ग्लूकोज का आंशिक जारण होता है, पूर्ण जारण नहीं होता है, क्योंकि पूर्ण जारण आपका माइटोकॉन्ड्रिया में होता है वायवीय श्वसन में। तो जो कोशिका द्रव्य होता है वहाँ पे टू एटीपी का टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है, जो विनिमय कहाँ पे कर देता है, कहाँ दे देता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आंतरिक श्वसन का अर्थ है कोशिका में बाह्य द्रव्य के माध्यम से गैसेज का विनिमय होना। ये आपका राइट लग रहा है। तर्क आर है कि फेफड़े का रक्त संचार का अर्थ है समग्र रक्त संचालन। ये सीधे सीधे गलत आपको लग रहा है। ऐसा थोड़ी है कि फेफड़े का रक्त संचार मतलब समग्र रक्त संचालन, एक जगह रक्त संचालन का मतलब पूरे बॉडी में रक्त संचालन नहीं हो सकता। यहाँ पे ए राइट है बट बी आपका गलत है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए सही है परंतु आर गलत है। तो दोस्तों इस प्रकार आज के सेशन में सोलह एम सी की क्वेश्चंस मैंने आपको हल कराया है। एंड नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पेशीय तंत्र मस्कुलर सिस्टम से होगा, जो मस्कुलर से रिलेटेड मोस्ट मोस्ट क्वेश्चंस होंगे और मस्कुलर से रिलेटेड क्वेश्चंस अवश्य पूछे जाते हैं। तो सभी वीडियो आप डेली बेसिस पे जरूर प्रैक्टिस कीजिए और सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हल करा रही हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।